Friends नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आपके ही अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आई जी टी वी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत साप्ताहिक राशिफल, your weekly horoscope. और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये रहेगा सोमवार पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस से लेकर के रविवार इक्कीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक का। इस साप्ताहिक राशिफल में हम बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय। इसके साथ साथ आपको बताएंगे विशेष तीन पर्वों के खास उपाय, जो विशेष जो पर्व हैं सप्ताह के उसके खास उपाय, और ये राशिफल के दौरान ही देंगे। बात करेंगे हम ग्रह और गोचर की, बात करेंगे विशेष पर्वों की और बात करेंगे पूरे सप्ताह के विशेष शुभ योगों के बारे में। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये है सोमवार पंद्रह अगस्त से लेकर के रविवार इक्कीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक का। बात करेंगे ग्रह और गोचर की। इस सप्ताह में सूर्य का सफर कर्क राशि में अश्लेषा नक्षत्र के चौथे चरण से सिंह राशि में मघा नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। यानी कि सूर्यदेव जो हैं वो राशि परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन करके मेष सिंह राशि में आ जाएंगे। ये आएंगे बुधवार सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट पर। चंद्रमा का सफर मीन राशि में उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र से मिथुन राशि में मृगशिरा नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर वृष राशि में कृतिका नक्षत्र के दूसरे चरण से कृतिका के ही तीसरे चरण में रहेगा। बुध का सफर सिंह राशि में पूर्व फागुनी नक्षत्र के तीसरे चरण से कन्या राशि में उत्तरा फागुनी नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। यानी कि बुध ग्रह भी राशि परिवर्तन करेंगे और बुध जो है वो राशि परिवर्तित करके कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। ये होगा रविवार इक्कीस अगस्त दो हज़ार बाईस को रात को दो बजकर चौदह मिनट पर। बृहस्पति का सफर जो है ना वक्री चाल से मीन राशि में बढ़ेगा आगे और ये उत्तरा भाद्रपद के चौथे चरण से आगे बढ़ेंगे। शुक्र का सफर कर्क राशि में पुष्य नक्षत्र के दूसरे चरण से कर्क राशि में ही अश्लेषा नक्षत्र के पहले चरण तक रहेगा। शनि जो है वो उनका जो सफ़र है उल्टी चाल से मकर राशि में धनिष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण से आगे बढ़ेगा। बात करते हैं विशेष पर्वों के बारे में। देखिए, सप्ताह का पहला विशेष पर्व सोमवार पंद्रह अगस्त को बहुला चौथ बहुला चौथ और महास्कंद हर चतुर्थी के विशेष रूप में मनाया जाएगा। साल की चार सबसे प्रमुख चतुर्थियों में से एक चतुर्थी है। मंगलवार सोलह अगस्त को भाद्रपद नागपंचम मनाई जाएगी। बुधवार सत्रह अगस्त को सिंह संक्रांति और बलराम जयंती मनाई जाएगी। गुरुवार अठारह अगस्त को कृष्ण जन्माष्टमी का महापर्व है और इसी दिन आद्याकाल जयंती भी है।
आद्या काली जयंती। शुक्रवार उन्नीस अगस्त को कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जाएगा, नंदोत्सव मनाया जाएगा और भाद्रपद कालाष्टमी मनाई जाएगी। शनिवार बीस अगस्त को रोहिणी पर्व मनाया जाएगा। बात करते हैं सप्ताह के शुभ योगों के बारे में। देखिए, सप्ताह में बहुत सारे शुभ योग हैं। रवि योग रहेगा बुधवार सत्रह अगस्त और गुरुवार अठारह अगस्त को। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा मंगलवार सोलह अगस्त और शनिवार बीस अगस्त को। अमृत सिद्धि योग रहेगा मंगलवार सोलह अगस्त और शनिवार बीस अगस्त को। इस सप्ताह में त्रिपुष्कर योग, द्विपुष्कर योग, गुरुपुष्य योग, रवि योग नहीं है और कोई विवाह मुहूर्त भी नहीं है। तो चलिए अब हम राशिफल की शुरुआत करेंगे, साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करेंगे। मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल जानेंगे पूरे सप्ताह भर का और खास उपाय भी बताएंगे आपको और बीच में तीन आपको विशेष पर्वों के उपाय भी बताएंगे। शुरुआत करते हैं राशि नंबर एक मेष यानी Aries के साथ में। ये सप्ताह मिश्रित रहेगा, कई कठिनाइयां आएंगी, नौकरी के मौके में मौके मिलेंगे नए, खास लोगों से संपर्क से लाभ होगा, धर्म कर्म में भाग लेंगे, जीवन साथी मदद करेगा। उपाय ये करें कि भगवान विष्णु पर इत्र चढ़ाएं। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। ये सप्ताह शुभ रहेगा, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, दफ्तर में अधिकारी सहयोग देंगे, धनार्जन के लिए नए काम शुरू होंगे, पारिवारिक जीवन सुखी रहेगा। उपाय ये करें कि भैरव देव पर लाल फूल चढ़ाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। सप्ताह शुभ रहेगा, कारोबारी प्रदर्शन सुधरेगा, दफ्तर में प्रमोशन के योग हैं, धन लाभ होगा, नए कारोबारी काम हाथ में लेंगे, घरेलू जीवन बेहतर रहेगा। उपाय ये करें कि महाकाली पर पीले फूल चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। सप्ताह मिश्रित रहेगा, कार्यक्षेत्र में संतोष रहेगा, सेहत की चिंता रहेगी, पुराने मुद्दों के प्रति तनाव रहेगा, दाम्पत्य सुखी रहेगा, कारोबारी सौदे लाभकारी रहेंगे। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर शमी पत्र चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है विशेष पर्व के उपाय का और पर्व है बहुला चौथ। क्या करें आप? गणपति पर गुड़ चढ़ाएं और जो चढ़ावा गुड़ है गाय को खिलाएं, इससे संकटों से मुक्ति मिलेगी। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। ये सप्ताह उलझन भरा रहेगा, कार्यक्षेत्र में तनाव रहेगा, सेहत में सतर्क रहें, आर्थिक समस्या मिटेगी, कामकाज सफल रहेगा, धनार्जन के नए साधन तलाशेंगे। उपाय ये करें कि हनुमान मंदिर में सरसों के तेल का दीपक करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। सप्ताह तनावपूर्ण रहेगा, तनाव से जूझना पड़ेगा, धनार्जन के नए मार्ग खोजेंगे, निजी यात्रा के योग हैं, घरेलू माहौल सुखी रहेगा, मौसमी रोगों के योग हैं, परेशान करेंगे रोग। उपाय ये करें कि कर्पूर से लौंग जलाकर महालक्ष्मी की आरती करें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। सप्ताह प्रतिकूल रहेगा, सेहत नरम रहेगी, अर्थ क्षेत्र नरम रहेगा, दाम्पत्य सुखद रहेगा, कारोबारी क्षेत्र सुधरेगा, माता की सेहत नरम रहेगी, संतान सफल रहेगी। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर सिंदूर चढ़ाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सप्ताह अनुकूल रहेगा, बड़े लाभ के योग हैं, योजनाएं सफल रहेंगी, भाग्य साथ देगा, संपत्ति से जुड़ी समस्या जो है वो आएगी, दफ्तर में अत्याधिक व्यस्त रहेंगे। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर गुलाबी फूल चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है विशेष पर्व उपाय का और यह है आद्याकाली जयंती। क्या करें आप?
नींबू पर सात लौंग लगाकर सिर से सात बार एक नींबू को वार कर और महाकाली पर चढ़ाकर चौराहे पर फेंक दें। इससे कोई भी अगर बुरी शक्तियों का साया आप पर है, काले जादू टोने का साया है, तो उससे आपका बचाव होगा। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। यह सप्ताह धनकारी रहेगा, प्रेम संबंधों में कटुता आएगी, संतान से मनमुटाव रहेगा, पेट में परेशानी रहेगी, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, आर्थिक लाभ के योग हैं। उपाय ये करें कि कांसे के पात्र से सूर्य पर जल का अर्घ दें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। ये सप्ताह लाभकारी रहेगा, कार्यक्षेत्र में प्रदर्शन सुधरेगा, सहकर्मी सहयोग देंगे, दफ्तर में अधिकारियों से लाभ होगा, घरेलू जीवन सुधरेगा, दाम्पत्य रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि भगवान कृष्ण पर खीर का भोग लगाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। ये सप्ताह अनुकूल रहेगा, कारोबारी लाभ होगा, नौकरी में सफलता मिलेगी, नए मार्ग से धन लाभ होगा, छात्रों को शुभ परिणाम मिलेंगे, हर क्षेत्र में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि महालक्ष्मी पर रोली चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। सप्ताह खर्चीला रहेगा, धन धनार्जन के कड़े प्रयास करेंगे, दाम्पत्य में गर्मजोशी रहेगी, कार्यक्षेत्र में कठिनाई आएंगी, अत्याधिक खर्च होंगे, अर्थ क्षेत्र कमजोर रहेगा। उपाय ये करें कि गणपति पर दुर्वा चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है तीसरे विशेष पर्व का उपाय का, और यह है कृष्ण जन्माष्टमी का उपाय। क्या करें आप, चंदन लगा हुआ सिक्का और एक तुलसी पत्र श्री कृष्ण पर चढ़ा दें और ये जो चढ़ी हुई सामग्री इसे तिजोरी में रखें, इससे अपार धन संपत्ति की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों ये था साप्ताहिक राशिफल। अगले सप्ताह साप्ताहिक राशिफल में आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।